सितार सिता को या अगो कर आखिर मैं भी बॉलीविडיה का कोई बड़ा सितार होता ऊंकि लगज़्री लाइफ डायल हमेशा से लोगों को मोटिवेट करती है इतना ज़्यादा लाइम लाइट इतने ज़्यादे पैसे और इतनी ज़्यादा ऐश्वाराम की जिंदगी हर कोई जीना चाहता है लेकिन दोस्तों आज हम आपको बॉल्वन डस्टी के एक ऐसे सितारे से रूगरू कराने वाले हैं जो फ्लॉप सावित हुआ लेकिन आज वो आली शान और एश्वाराम की जिंदगी जी रहा है और ये सितारा कोई और नहीं बलकि साहिल खान है इस चेहरे को आपने एक्स्क्यूज मी और स्टाइल जैसी फिल्मों में देखा होगा अलाकि पहले उनकी डैवी फिल्म सूपर डूपर हिट सावित हुई थी लेकिन आज वो काफी लाइम लाइट में बन चुके हैं टाइगर शुरॉप की मा आईशा शुरॉप के साथ उनके अफेर के किस्से हो या फिर हर रोज इंस्टाग्राम या फिर किसी सोशल मीडिया पर उनकी कोई न कोई नई तस्वीर हमीशा से ही चर्चाओं के बिशे में बनी रहती है लेकिन दोस्तों आपके मन में भी ये सवाल आ रहा होगा कि एक फ्लॉप एक्टर इतनी आलशान जिद्गी कैसे जी रहा है अक्सर आएदे शोशल मीडिया पर उनकी कोई न कोई तस्वीर हमें देखने को मिलती ही रहती है जहां पर साहिल खान फिरंग्यों के साथ नजर आते हैं कभी वो फिरंग्यों से मसाज करते हुए दिखाई देते हैं कभी वो उनके साथ नहाते हुए दिखाई देते हैं और कभी वो बीच पर काफी बोल्ड तस्वीरें लेते हुए नजर आते हैं उनकी इन तस्वीरों को लोग काफी ज़्यादा पसंद भी करते हैं इस वक्त अगर साहिल खान की बात करे तो वो पेशे से बोडी बिल्डर है और वो गोवा में एक जिम भी चलाते हैं शांदार बोडी के साथ साहिल खान की जिंदगी भी काफी ज़्यादा लाइम लाइट म बनी रहती हैं और आए दिन की कोई ना कोई तस्वीर को लेकर चर्चाई की ही जाती हैं फिरंग्यों के साथ उनकी तस्वीरे हो या फिर किसी मॉडल के साथ उनका नहाना हमीशा से ही फैंस उनकी इन सभी तस्वीरों को पसंद भी करते हैं साहिल खान चोशिल मीडिया पर और इस्टाग्राम पर उनके करीब 6 मिलियन से प्लस फॉलोवर भी हैं भले ही बॉलिवुड के फिल्मों में वो कुछ खास कमाल नहीं कर पाए और वो फॉलोप एक्टर रहे लेकिन इस समय वो किसी बड़े सैलवेटरी के तोर पर ही जाने जाते हैं फिलाल वो दुबई में अपना ज्यादा समय बिताते हैं और यहाँ पर हर रोज अपनी जिंदकी से जुड़ी कोई न कोई तस्बीर शेर करते ही रहते हैं जहाँ पर उनकी शांदार भोड़ी तो देखने को मिलती है साथी खूबशूरत नजारा भी देखने को मिलता है हाला कि साहिल खान सबसे मह उनके फृट्नेस ट्रेनर मैंसे एक हैं साहिल खान कई फिर्डनेस कंपणियों के ब्रैंड मेंस्टर भी थे लेकिन जब उन्होंने अपना ब्रैंड शुरू किया तो उन्होंने अन्हें कंपणियों के लिए ब्रैंड बैंस्टर बनना छोड़ दिया और वो केवल आपने इजी ब्रैंड के लिए ब्रैंडिंग करते हैं हम डेटेल में नहीं जाते हैं लेकिन उनके इस्टाग्राम पर और यूटूबो कमपनी को मिलाकर कीमत लगबग 5-10 मिलियन डॉलर है साहिल खान के पास हंक वाटर केर रूप में विक्तिकत पानी के ब्रांड नाम भी है और ये बाजार में बेचा जा रहा है और लोग भी इसे पसंद कर रहे हैं और बहुत से लोग पानी का वितरन खरीद रहे हैं अब अगर उनके कॉंट्रवर्सी की बात करें तो साहिल खान का 2009 में आईशा श्रॉप के साथ कथित तोर पर अफेर था जब दोनों ने एक साथ पोड़क्शन कंपनी शुरू की थी दोनों के कथित संबंद और उनकी बेवसाइक साजिधारी ने 2014 में बाद में बसूरत रूप ले लिया जब उसने उसके खिलाब कानूनी मावला दायर किया बदले में अबनेता के वकील ने अदालत को कुछ अतरंग तस्वीर प्रस्तुत की जिसमें साहिल खान और आईशा श्रॉप दोनों को समझोता की स्तिति में दिखाय गया था जिसका आर्थ था कि दोनों के बीच सिर्फ पेशेवर पतिवजिता से कहीं अधिक था मार्च 2015 में आईशा श्रॉप और साहिल खान के एक दूसरे के खिलाब अपनी शिकायतों को उपचारिक रूप से वापस लेते हुए कानूनी जांच को समापत कर दिया 2014 में ही खान बॉलिवूड अबनिता सना खान के साथ कथित प्रेम इसमाइल खान के साथ एक जिम लड़ाई में शामिल हुए थे कथित तोर पर इसमाइल ने मुंबई के एक जिम में एक बेपारिक जगड़े में साहिल की पिटाई भी की थी तब भी वो काफी ज़्यादा सुर्खियों में चायत है लेकिन इस समय साहिल खान अपने लगजरी लाइफस्टाईल को लेकर काफी ज़्यादा चर्चाओं में चल रहे है आई दिन सोशल मीडिया पर उनकी कोई न कोई तस्वीर शेर हो ही जाती है जिसे सोशल मीडिया पर आग के तरह पसंद भी किया गाता है साहिल खान के जबरदस बोडी के तो हर कोई दिवाना है साथी फिरेंगियों के साथ उनकी तस्वीरों को भी सोशल मीडिया पर काफी ज़्यादा पसंद किया जाता है अब ऐसे मैं साहिल खान की इस लक्जरियोस लाइफ स्टाइल को लेकर आपका क्या कहना है कोमन कर अपना सुझाओ जरू दीजिए